हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो जी मैं नाश्ते में बना रही हूँ आज ओट्स और यहाँ पर साथ के साथ कर रही हूँ चीले की तैयारी। सूजी का चीला बना रही हूँ मैं यहाँ पर, प्याज वाला। आज मैं इनके लिए स्पेशल सूजी का चीला बना रही हूँ क्योंकि आज इनका बर्थडे है। तो जी बर्थडे वाले दिन कुछ स्पेशल नाश्ता हो जाए तो इसलिए मैं बना रही हूँ इनके लिए सूजी का चीला प्याज वाला। और साथ में ओट्स भी बनाए हैं और इनको मैंने ऐसे ही आज नाश्ता दिया तो फिर ये भी कह रहे आज क्या बात है, बिना बोले ही आज मुझे मतलब अच्छे से नाश्ता वाश्ता मतलब हमेशा देते हैं लेकिन ऐसे नहीं कि भाई फेवरेट ही कुछ होता है, भाई जो घर में होता है वही दे देते हैं। तो आज मैंने स्पेशल बना दिया तो फिर स्पेशल दिन है तो स्पेशल नाश्ता था, तो इसलिए मैंने ये जो इनका favourite है सूजी के चीले इनके बहुत favourite हैं, बेसन के चीले से ज़्यादा इनको सूजी के चीले पसंद हैं, तो इसलिए मैंने इनको सूजी का चीला बनाया है नाश्ते में, ओट्स बनाए हैं और दूध दे दिया है। तो जी अब क्या आज थोड़ा सा स्पेशल डे था तो इसलिए तो यहाँ मैंने दूसरा चीला डाल दिया था और मैं इनके लिए कर रही थी प्लेट रेडी। तो मैंने प्लेट में इनके लिए रख दिया है दूध, चीला और ओट्स। ये मैंने इनके लिए आज नाश्ता <laughs> तैयार किया, अच्छे से मतलब सर्व करके आज दे रही हूँ। तो जी अभी मैं कर रही हूँ तैयारी, मैंने आज सब्ज़ी बनानी है लंच में राजमा। तो राजमा भी इनका favourite है, तो आज सब कुछ इनका favourite ही बनाया था सुबह नाश्ते में भी और लंच में भी। और अभी मैं बना रही हूँ इनके लिए मैंगो शेक। ये भी एक सरप्राइज़ था यूवी की तरफ से कह लो चाहे मेरी तरफ से कह लो। तो मैं अभी यहाँ पर आम छील रही हूँ और उसके बाद मैं बनाऊँगी इनके लिए शेक और बना के फटाफट से फ्रिज में रख दूँगी ताकि जब ये आएँ तो तब हम इनको दें। तो ये जो था मैंगो शेक, ये यूवी के कहने पर बन रहा था कि मम्मा मैंगो शेक बना दो, मैं पापा को सर्व करूँगा। तो जी बस इसीलिए पापा को थोड़ा सा अच्छा फील कराने के लिए हम मतलब ये छोटी-छोटी चीज़ें कर रहे हैं जिससे कि यूवी के पापा को अच्छा लगे और हमारे को भी देखो खुशी होती है, अगर वो खुश होंगे तो फिर हम भी खुश होंगे। तो बस ये इसीलिए तैयारियां हो रही हैं थोड़ी सी पापा को बहुत मतलब एक ख़ास दिन के लिए मतलब ख़ास फील कराने के लिए बस कि आज आपका बर्थडे है तो आज सब कुछ आपका favourite होगा बस। बाकी और कुछ नहीं था, ये नहीं था कि भाई हमें आपके साथ कहीं घूमना जाना है या फिर हम बाहर डिनर करेंगे या लंच करेंगे, ऐसा कुछ नहीं था। हम अब हम बड़े हो गए, देखो हम क्या अब अपनी केक कटिंग करना क्या करना, बस अब तो यूवी का हम बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, वो भी इस बार तो हमने नहीं किया था लेकिन नेक्स्ट बार देखते हैं। तो जी अब मेरा ये मैंगो छिल चुके हैं, बस इनको फटाफट से अब मैं कर लेती हूँ, पीस लेती हूँ मिक्सी विक्सी में और बना देती हूँ शेक।
और यहाँ पर फ्रेंड्स मेरे राजमा उबल चुके थे और मैंने राजमा कुकर को कर लिया था खाली। और मैंने ये राजमा जो है भगोने में डाल लिए हैं एक में और मसाला मेरा तकरीबन तैयार हो ही गया था। तो बस मैं ये मसाला इसमें डाल रही हूँ और मैंने दो तीन आलू भी डाले हैं इसमें, क्योंकि आलू से थोड़ा इनको लगता है कि टेस्ट बढ़ जाता है। तो मुझे ये थोड़े गाढ़े लग रहे थे चावल के अकॉर्डिंग, क्योंकि चावल बनाने थे तो फिर इसलिए मैंने इसमें थोड़ा पतला करने के लिए पानी भी डाला है बाद में। पानी मैंने गर्म करके इसमें डाल दिया था और फिर थोड़ी देर मैंने इसको रख दिया था गैस पे कि एक दो उबाल आने दो और उबाल आने के बाद मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है और सब्ज़ी मेरी हो गई है यहाँ पर तैयार। और चावल मैं रखूँगी अभी थोड़ी देर में क्योंकि अभी साढ़े ग्यारह हुए थे, फिर ठंडे हो जाते हैं बाद में, इसलिए मैं चावल थोड़ी देर से रखूँगी। और फ्रेंड्स यहाँ पर हमने करी है रूम की थोड़ी साफ़ सफाई ताकि जब ये आए तो थोड़ा सरप्राइज़ लगे। तो मैंने ये न्यू वाली बेडशीट बिछा दी है, सामने कवर बिछा दिया है अच्छे से, इसमें कमरे में झाड़ू पोछा बहुत अच्छे से और परफ्यूम होम जो रूम परफ्यूम होता है ना, वो भी मैंने यहाँ पर छिड़क दिया है। तो स्मेल मतलब बहुत अच्छी अच्छी आ रही थी रूम। और यहाँ पर मेरा मैंगो शेक भी हो गया था रेडी और यूवी के पापा अभी जस्ट आए हैं। तो फिर यूवी कह रहा है कि मम्मा मैं दूँगा, आप गिलास में डाल दो सिर्फ, तो मैं दूँगा। तो मैंने कहा भाई ठीक है, तो मैंने यहाँ पर गिलास कर लिया है रेडी। और यूवी यहाँ पर दे के आ रहा है अपने पापा को मैंगो शेक। टीवी बहुत तेज़ चल रहा था तो इसलिए मैंने वॉल्यूम यहाँ पर म्यूट कर दी है क्योंकि पीछे से सॉन्ग आ रहे थे। तो ये यूवी हाथ देने गया था अपने पापा को मैंगो शेक और इसके पापा खुश हो गए थे। और फिर उसके बाद तो जब खुशी का ठिकाना ही नहीं।
Happy birthday.
और यहाँ पर मेरे चावल भी फ्रेंड्स हो गए हैं रेडी। तो बस अब हो गई, शुरू हो रही है लंच की तैयारी। तो मैं इनके लिए लंच डाल देती हूँ, ये अंदर ही बैठे हुए थे। तो लंच मेरा यहाँ पर हो गया है तैयार, राजमा और चावल। अभी फ्रेंड शाम का टाइम है और मैं कपड़े ले आई हूँ बाहर से उतार के और मैं इनकी फटाफट से तह लगा के रख दूँगी, क्योंकि अगर मैंने अभी तह नहीं लगाई तो फिर ये तीन चार दिन के लिए ऐसे ही पड़े रहेंगे, मेरा मन बिल्कुल भी नहीं करेगा। तो जी मैं साथ के साथ अपने रूम की सेटिंग भी करे क्यों, ताकि मेरी सेटिंग बिगड़े ना, क्योंकि सुबह से रूम एकदम क्लीन रखा हुआ है, हमने कोई सामान इधर से उधर नहीं रखा है। और जी बस यही था हमारा मतलब जो बर्थडे का था यही था, हमें कोई केक कटिंग वगैरह नहीं करनी थी। तो और ना ही हम कहीं बाहर गए थे क्योंकि आज यूवी के पापा को काम भी ज़्यादा था, सैटरडे था, तो फिर वो कल शायद फ्री होंगे और कल शायद बाहर लेके जाएं।
तो इसका भी पक्का नहीं है कि भाई कल शायद लेके जाएँगे, नहीं लेके जाएँगे, क्योंकि यूवी थोड़ी ज़िद कर रहा था कि पापा आप मुझे कहीं नहीं घुमा के लेके आए। तो थोड़ा देखो बच्चों को लगता है, लेकिन हम बड़े तो समझ जाते हैं कि घर में देखो जिम्मेदारियाँ भी हैं और और हमें घर को भी देखना है थोड़ा, इसलिए बस थोड़ा सा और कुछ नहीं। और अब हम बड़े हो गए हैं तो देखो क्या केक कटिंग वगैरह करनी। तो बस बच्चों को थोड़ा सामान ला दिया था खाने पीने के लिए, तो बच्चे खुश हो गए थे उसी में ही। जैसे फ्रूटी हो गई, बिस्किट हो गए, बस इसी में बच्चे खुश हो जाते हैं।
हैप्पी बर्थडे टू you मामा को।
तो फ्रेंड्स यही था आज का हमारा पूरे दिन का जो शेड्यूल था, बस यही था। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, good night friends.